हेलो दोस्तों, मैं हूं आरती और आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे Sanskriti IAS के चैनल पर। तो मैं फिर से हाजिर हूं एक बहुत अच्छे और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर के। ये टॉपिक हमारा जो है थोड़ा ज्योग्राफी का भी हो जाता है, थोड़ा पर्यावरण का भी हो जाता है और कुछ साइंस टेक वाला भी हो जाता है। तो तीन चार टॉपिक का मर्जर यहाँ पे हम पढ़ने वाले हैं। आपने कुछ दिन पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट योजना आई थी मौसम विज्ञान से संबंधित, उसको पढ़ा होगा, उसी से संबंधित कुछ चीज़ें यहाँ पे हम देखने वाले हैं। हर न्यूज़पेपर में ये आर्टिकल आपको देखने को मिल जाएगा जिसका नाम है क्या है, Cloud Chamber. कि सब लोग ये बोले कि भारत जो है Cloud Chamber क्यों बना रहा है या कैसे बनाने वाला है, इसके क्या बेनिफिट्स होने वाले हैं। तो हम यहाँ पे देखेंगे Cloud Chamber आखिरकार क्या है, क्यों स्टार्ट किया जा रहा है, क्या इससे पहले कोई ऐसी योजना हमने स्टार्ट की है। उससे पहले मैं आपको जानकारी दे दूं कि दिवाली में हमारे यहाँ पर बहुत अच्छे ऑफर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो अगर आप UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हो तो हमारे ऑफर्स के थ्रू आप देख सकते हो कि आपको इतने सारे इतने महंगे महंगे बैचेज जो है मात्र साठ हज़ार रुपये मिल रहा है, उसमें आपका जीएस भी है, सी सेट भी है। तो आप हमारे एप्लीकेशन पर या वेबसाइट के थ्रू सारी जानकारी जो जो हमारे ऑफर की है वो सारी आप देख सकते हो। तो अप टू सेवेंटी परसेंट है टेस्ट सीरीज वगैरह में। अगर आप फाउंडेशन कोर्स की बात करें तो फिफ्टी परसेंट तक का आपको ऑफ मिल जाएगा। तो जल्दी से जाइए और जो हमारे यहाँ पे नंबर्स दिए उन पर कॉल करके भी जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं। बाकी आप वेबसाइट या एप्लीकेशन के माध्यम से भी जानकारी इकट्ठी कर सकते हैं। अब आते हैं हमारे टॉपिक पर फिर से। तो यहाँ पे देखिए लिखा है चर्चा में क्यों है। अब हम पहले देखेंगे कि भाई ये मुद्दा जो है इतना चर्चा में क्यों बना हुआ है। तो यहाँ पे दो चीज़ हमें देखनी है। पहला तो हमने देखा क्लाउड जो चैम्बर बनाया जा रहा है उसके बारे में पढ़ेंगे, साथ में हमें एक देखना है मिशन मौसम प्रोजेक्ट। मिशन मौसम प्रोजेक्ट क्या है इसको भी हमें समझना पड़ेगा। अभी एक महीने पहले समथिंग एक या डेढ़ महीने पहले जो है इसको स्टार्ट किया गया है और दो साल के लिए सरकार ने जो है इसके लिए लगभग दो हज़ार करोड़ रुपीस का जो है फंड का एलोकेशन किया है इसके लिए। तो हम उसको पढ़ेंगे। अब इतनी धनराशि जो है किसी योजना के लिए दी जा रही तो जाहिर सी बात है फ़ायदेमंद ही होने वाला होगा, नुकसान वाली चीज़ों में कोई भी जो है इन्वेस्टमेंट तो करता नहीं है। ठीक है, देखो क्या लिखा है, भारत मिशन मौसम प्रोजेक्ट के तहत देश एक Cloud Chamber बनाने जा रहा है। तो देखो मिशन मौसम प्रोजेक्ट हमने जो है कुछ दिन पहले स्टार्ट कर ही दिया है, उसमें ही उसी का एक पार्ट होने वाला है जिसमें हम जो है Cloud Chamber बनाने वाले हैं। नाम से ही पता चल रहा है क्लाउड मतलब बादल, चैम्बर मतलब कोई ऐसा बॉक्स है जिसके अंदर हम बादल बनाएंगे। आपने जो है आए दिन कोई न्यू कोई ना कोई न्यूज़ सुनी होगी कि हम आर्टिफिशियल रेन करा रहे हैं, जहाँ पर जो है सूखा पड़ा हुआ है वहाँ पर जो है आर्टिफिशियल रेन करा रहे हैं। या फिर आपने दिल्ली में बहुत बार न्यूज़ पढ़ी होगी कि आर्टिफिशियल रेन के माध्यम से प्रदूषण को कम करने का प्रयास किया गया। जैसे क्या होता है कि ठंड में जो पार्टिकल्स होते हैं पी एम टू पॉइंट फाइव या पी एम टू जो होते हैं, जिसके कारण जो है वायु प्रदूषण जो है खतरनाक लेवल पे पहुंच जाता है, वो ज़मीन के आसपास के धरती के पास में मतलब इकट्ठा हो जाते हैं। तो क्या होता है, या फिर आसमान में ऊंचाई पे इकट्ठा हो जाते हैं तो आर्टिफिशियल रेन कराते हैं। जैसे बादल की जो पानी की बूंदें होती हैं वो क्या करती हैं, धूल मिट्टी के कणों को इकट्ठा कर लेती हैं। जैसे क्या है, कोई सड़क है वहाँ पे बहुत ज़्यादा धूल उड़ रही, मिट्टी उड़ रही, लोग क्या करते हैं, पानी डाल देते हैं कि धूल मिट्टी जो है बैठ जाएगी। तो पोल्यूशन को कम करने के लिए भी आर्टिफिशियल रेन का उपयोग किया जाता है। तो उसी से संबंधित कुछ चीज़ें यहाँ पे हम पढ़ने वाले हैं कि क्या और कोई भी उपयोग है आर्टिफिशियल रेन, आर्टिफिशियल रेन के, या फिर आर्टिफिशियल रेन के अलावा और भी कुछ आर्टिफिशियल हम बना सकते हैं इसके माध्यम से, तो उसको हम यहाँ पे अच्छे से देखेंगे। लिखा क्या है यहाँ पे देखो प्रमुख बिंदु में, भारत पुणे स्थित भारतीय उष्णकटिबंधीय मौसम विज्ञान संस्थान यहाँ पर जो है पहली बार बनाया जाने वाला है, ठीक है, अपनी तरह का पहला Cloud Chamber स्थापित करेगा। तो आपसे अगर प्रश्न पूछा जाए कि भारत में पहला Cloud Chamber कहाँ पर स्थापित किया जाने वाला है, तो पुणे स्थित भारतीय उष्णकटिबंधीय मौसम विज्ञान संस्थान, जिसको आप शॉर्ट में आई I T M भी बोल सकते हो, यहाँ पर स्थापित किया जाने वाला है, ठीक है। अगली पंक्ति में देखो लिखा है, इसका उद्देश्य क्या है, मौसम पर किसी हद तक कंट्रोल पाना। इसका मतलब क्या है, जैसे अब मौसम पर हद तक कंट्रोल पाने का है कि बहुत अगर कम बारिश हो रही है तो हम उसको बढ़ाने का भी प्रयास कर सकते हैं। ऐसी टेक्नोलॉजी हम डेवलप कर रहे हैं कि कहीं सूखा पड़ रहा है, लग रहा है कि भाई बारिश जो है जितनी होनी चाहिए उससे जो है थोड़ी कम होगी, तो हम वहाँ पे मात्रा बढ़ा सकते हैं। अगर हमें कहीं बारिश ज़्यादा करवानी है तो वहाँ पे बा-, बारिश अगर कम करवानी है तो वहाँ पे बारिश को कम करने का भी प्रयास हम यहाँ पे इस टेक्नोलॉजी के माध्यम से करते दिखाई देंगे, ठीक है। अगली पंक्ति में लिखा है, यह चैम्बर एक तरह का रिमोट कंट्रोल होगा ताकि मांग या ज़रूरत के मुताबिक बारिश घटाई या बढ़ाई जा सके। जैसा आपको बताया मैंने, उद्देश्य क्या है, मौसम को कंट्रोल करना, मौसम की होने वाली घटनाओं को यहाँ पे कंट्रोल करने का प्रयास किया जा रहा है। जहाँ लगेगा बारिश की ज़्यादा ज़रूरत है वहाँ पे ज़्यादा करेंगे, जहाँ पे लगेगा हमें यहाँ पे बारिश कम की ज़रूरत है तो वहाँ पे कम भी कर सकते हैं, ठीक है। मौसम से जुड़ी कई और घटनाओं पर काबू पाया जा सकता है, जैसे चक्रवात है, तूफान है या फिर बिजली कड़क रही, इन चीज़ों पर भी कंट्रोल पाया जा सकता है, सिर्फ बारिश ही नहीं। अब एक ही क्षेत्र में हम लगातार काम कर रहे हैं तो हमारा ये प्रयास होता है कि हम जो है इसमें और बेहतरी की तरफ जा सके। उसी का एक उदाहरण है कि पहले हम सिर्फ जो है आर्टिफिशियल रेन तक पहुँचे थे कि भाई बारिश नहीं हो रही है, हम बारिश कर देते हैं। धीरे-धीरे हम उस पे जो है विकास कर रहे हैं और आज हम ये कह सकते हैं कि और भी घटनाओं पर हम काबू पा सकते हैं, ठीक है। वर्तमान समय में अगर हम बात करें कि क्या कोई ऐसा देश है भारत के अलावा जिसके पास जो है ऐसी ऐसी जो है टेक्नोलॉजी है, Cloud Chamber संबंधित कोई टेक्नोलॉजी वाला अन्य देश तो है, तो यहाँ पे है कुछ देश जैसे अमेरिका, फिर है रूस, फिर है चीन और कुछ अन्य यूरोपीय देश भी हैं। यूरोपीय देश में होता है कि भाई यूरोप में ही कोई कंट्री है तो हम यूरोपीय देशों में काउंट कर लेते हैं, अलग-अलग नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो रूस है, अमेरिका है, चीन और यूरोपीय देश हैं, साथ में भारत भी शामिल होने वाला है। अब हम यहाँ बात करते हैं कि Cloud Chamber आखिरकार क्या होता है।
तो देखो कुछ ऐसे चित्र बना दूं अगर, मतलब बहुत अच्छा तो नहीं है, तो ऐसे बेलनाकार एक बॉक्स होता है जिसके अंदर सारी घटनाएं हो रही होती हैं। और बादल बनाने के लिए आपको क्या चाहिए? बादल बनाने के लिए है हाइड्रोजन होनी चाहिए, ऑक्सीजन होनी चाहिए, और क्या है जल को संघनन या जल कणों को बनाने के लिए वहाँ पे एरोसोल्स होने चाहिए। तो ये सारी चीज़ें वहाँ पे मिक्स की जाती हैं और वहाँ पे बादल बनाने का प्रयास किया जाता है। बादल बनता ही है, ठीक है, जब नाम ही है Cloud Chamber, ऐसा चैम्बर जहाँ पे क्लाउड रहते हैं, ठीक है। तो लिखा Cloud Chamber एक सिलेंडर या ट्यूब की तरह बंद ड्रम होता है, ठीक है, सिलेंडर या ट्यूब की तरह से बंद ड्रम होता है। इसके भीतर वाष्प, ठीक है, एरोसोल मतलब कण होते हैं छोटे छोटे, पानी की बेहद छोटी बूंदें भरी जाएंगी। इसके अंदर ये चीज़ें भरी जाती हैं क्योंकि बादल जो है इन्हीं चीज़ों से मिलकर बना होता है। तो बादल बनाने के लिए, अब जैसे हमें क्या है चाय बनानी है तो चाय में जो जो चीज़ें होती हैं वो हमें डालनी ही पड़ेंगी, तो वैसे ही है बादल बनाने के लिए जो जो चीज़ों की आवश्यकता है वो इसके अंदर डाला जाता है। इस ड्रम नुमा स्ट्रक्चर के भीतर ह्यूमिडिटी और तापमान पर कंट्रोल किया जाता है। तो यहाँ पे जो यहाँ पे ह्यूमिडिटी होती है उसको कंट्रोल करते हैं, साथ में जो है टेम्परेचर, ठीक है, ह्यूमिडिटी और तापमान पर कंट्रोल किया जाता है। उमस जिसको बोलते हैं ना, ह्यूमिड हो गया है, उमस हो गई है, वही। फिर क्या लिखा है, भारत ऐसा Cloud Chamber बनाने की कोशिश में है जिससे बारिश तो हो सके, साथ ही जिसके ज़रिए भारतीय मानसूनी बादलों का अध्ययन भी किया जा सके। अब क्या है, यहाँ पे ये भी प्रयास किया जा रहा है कि हम जो है आर्टिफिशियल बादल तो बनाएंगे बनाएंगे, साथ में जो रियल क्लाउड्स होते हैं, जो असल में बादल होते हैं, वो कैसे बनते हैं, वो कैसे काम करते हैं, उनको हम और अच्छे तरीके से समझने का प्रयास भी यहाँ पर करने वाले हैं, ठीक है। जैसे क्या है कि मनुष्य की बॉडी का हम जो अध्ययन कंटिन्यू कर रहे हैं, लेकिन हमने रोबोट्स बनाए हैं, ह्यूमनॉइड रोबोट्स बनाए हैं जो बिल्कुल हूबहू मनुष्यों की तरह दिखते हैं, लेकिन फिर भी हमारी बॉडी में जो है कुछ चीज़ें ऐसी जिसकी जानकारी साइंटिस्ट के पास अभी भी नहीं, उन पर भी रिसर्च चल रही है। तो ऐसा कुछ है कि हम बादल बनाएंगे भी और बादलों पर रिसर्च भी करने वाले हैं। अब यहाँ पे हम बात करेंगे क्लाउड सीडिंग। Cloud Chamber देख लिया हमने, अब Cloud Chamber के अलावा क्लाउड सीडिंग भी बहुत चर्चा में रहता है, ये शब्द जो है। क्लाउड सीडिंग मतलब क्या है, ऐसे सीड मतलब क्या होता है, बीज, बीज जब कहीं डालेंगे तो वहाँ पे क्या है, पौधा है, पेड़ जो भी पौधा उगता है। तो वैसा ही यहाँ पर है कि अगर कहीं बादल इकट्ठा है तो क्लाउड सीडिंग के माध्यम से आप बारिश करवा सकते हो, लेकिन सबसे जो महत्वपूर्ण चीज़ यहाँ पे हो जाती है कि वहाँ पर बादल होने चाहिए। क्लाउड सीडिंग के लिए बादल होना ज़रूरी है, जहाँ बादल नहीं है वहाँ पे क्लाउड सीडिंग करने का कोई फ़ायदा नहीं है। क्लाउड सीडिंग देखो लिखा है, क्लाउड सीडिंग कृत्रिम वर्षा, आर्टिफिशियल रेन कराने के लिए जो महत्वपूर्ण चीज़ होती है वो क्लाउड सीडिंग ही होती है, जिसमें आप देखो देखते हो यहाँ पे।
सिल्वर आयोडाइड और पोटेशियम आयोडाइड या सूखी बर्फ़ के कणों का वहाँ पे छिड़काव किया जाता है। तो कई बार होता है कि हवाई जहाज़ या जिसके माध्यम से भी ऊपर से छिड़काव किया जाता है, या फिर आपके पास कोई ऐसी सुविधा है कि आप नीचे से भी छिड़काव कर पाएँ तो छिड़काव किया जाता है, जिससे क्या होता है बादलों में जो पानी इकट्ठा होता है या जल इकट्ठा होता है वो बूंदों के रूप में परिवर्तित हो जाता है और बारिश हो जाती है। तो आर्टिफिशियल रेन कराने के लिए क्या है, इसका उपयोग किया जाता है। फिर क्या लिखा है, यह तकनीक तभी काम करती है जब वहाँ पर बादल हों, बादल नहीं हैं तो क्लाउड सीडिंग जो है काम नहीं करेगी और इस प्रक्रिया से हम तीस प्रतिशत तक जो है वर्षा की मात्रा बढ़ा सकते हैं। जैसे क्या है, कहीं बारिश नहीं हो रही है तो क्लाउड सीडिंग के माध्यम से हम बारिश करा सकते हैं। दूसरा है कि कहीं बारिश तो हो रही थी लेकिन जो है बारिश की मात्रा जो है बहुत कम थी और आप वहाँ पे अगर क्लाउड सीडिंग करते हो तो मात्रा जो है तीस प्रतिशत तक बढ़ जाती है। तो ये हमारे फ़ायदे हैं क्लाउड सीडिंग के। अब यहाँ पे जिस मौसम के तहत जो है Cloud Chamber को बनाया जाने वाला है उस मिशन के बारे में भी पढ़ लेते हैं। तो मिशन मौसम क्या है, आपको बताया मैंने, सरकार, केंद्र सरकार ने मंजूरी दी है, लगभग 2000 करोड़ रुपीस की फंडिंग की गई है इसके लिए। देखो लिखा है, चरम मौसम की घटनाओं और जलवायु परिवर्तन के प्रभावों की भविष्यवाणी करना तथा इससे निपटने की भारत की क्षमता में वृद्धि। आप देखते हो ना कभी-कभी आईएमडी जो है कभी आ, कोई नोटिफिकेशन जारी किया या फिर घोषणा की भाई एक घंटे बाद बारिश होगी, दो घंटे बाद बारिश होगी, वो अमूमन होता है कि गलत होता है। लोग गालियां देते हैं बाद में कि पता नहीं कैसा मौसम विज्ञान है, कैसे काम कर रहे हैं ये लोग, जो बोलते हैं वैसा बिल्कुल नहीं होना है। अगर इन्होंने बोला है दो घंटे बाद बारिश होगी तो दो घंटे बाद बारिश बिल्कुल भी नहीं होगी। तो इन जो, जो मतलब जो अनाउंसमेंट किए जा रहे हैं आईएमडी के द्वारा वो सटीक हो पाएँ, अच्छी जानकारी उपलब्ध करा पाएँ लोगों को, उसके लिए भी हमें ये मददगार होने वाला है। पता ही है बजट कितना था इसका। साथ में क्या है, क्रियान्वयन की बात की जाए तो क्रियान्वयन में जो है चार संस्थान यहाँ पे शामिल होकर के इस मिशन को चला रही हैं। पहला है पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय, ये मंत्रालय है, इसके साथ तीन संस्थान और जुड़े हुए हैं। पहला है भारतीय मौसम विज्ञान विभाग, भारतीय उष्णकटिबंधीय मौसम विज्ञान संस्थान, तीसरा है राष्ट्रीय मध्यम अवधि मौसम पूर्वानुमान। तो क्या है, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के साथ तीन संस्थान मिलकर के इस मौसम मिशन को चला रहे हैं। ठीक है, आगे और जानकारी यहाँ पे देखते हैं। तो यह मिशन समय एवं स्थानिक पैमाने पर अत्यधिक सटीक, ये सारा वही बोल रहा है। इनका मतलब यही है कि जो घोषणाएं की जाती हैं या फिर जो हमारे पास नोटिफिकेशंस आते हैं फ़ोन पे कि दो घंटे बाद बारिश होगी, कल दोपहर में इतना टेम्परेचर रहेगा, कल दोपहर में बादल रहने की संभावना है, तो ये जो नोटिफिकेशंस हमें दिखते हैं ना वो ज़्यादातर जो होते हैं गलत होते हैं, फॉल्स होते हैं। तो वो सही तरीके से सटीक मिल पाए इन पर प्रयास किया जाएगा। साथ ही मानसून कैसा होगा, वायु की गुणवत्ता कैसी होगी, चरम मौसमी घटनाएँ होने वाली हैं, नहीं होने वाली हैं, इन सब की जानकारी जो है हमें सही से सही समय पर मिल पाए, सटीक मिल पाए। इन सब में जो है अगर कोई चीज़ हेल्प करने वाली है, मददगार होने वाली है, तो हमारा मौसम, मौसम मिशन होने वाला है, ठीक है। बादल जो हमारा है, Cloud Chamber है, वो एक अलग घटना हो जाती है, लेकिन हमारा जो ये मौसम मिशन है ये अलग है, ठीक है। अब बात करें अगर हम कि मौसम मिशन से या फिर Cloud Chamber से आखिरकार हमें लाभ क्या होने वाला है, तो लाभ बहुत सारे लाभ हैं यहाँ पे। देखो, कृषि, आपदा प्रबंधन, रक्षा, विमानन। अब लगेगा विमानन मतलब क्या होगा यहाँ पे, विमान मतलब देखते हो ना कि फ्लाइट जो है एकदम रेडी है, पैसेंजर्स बैठने वाले हैं, बैठ ही गए हैं, और वहाँ पे अनाउंसमेंट होती है कि मौसम खराब होने की वजह से जो है फ्लाइट आपकी डिले हो गई या कैंसिल हो गई। यह होता है कि एक दो घंटे पहले ही पता चला कि अब जो है मौसम खराब हो जाएगा, फ्लाइट नहीं जा सकती है। अगर हमारे पास सटीक जानकारी हो कि तीन बजे के बाद जो है मौसम खराब होगा, तो जो फ्लाइट जो है तीन बजे जाने वाली है वो कोशिश करें सुबह जाने की, तो क्या होगा, विमानन हमारा अच्छा हो पाएगा, साथ में रक्षा में भी, ऊर्जा, जल संसाधन, पर्यटन में भी फायदा होगा। यहाँ पे देखो शहरी नियोजन, परिवहन, पर्यावरण निगरानी, पर्यावरण तो हमारा अच्छा होगा ही इससे, तो बहुत सारे क्षेत्रों में जो है हमें इससे लाभ होगा अगर ये योजना अच्छे से काम करती है, अगर जो हम इसका जो है सक्सेस रेट जो है बढ़ा पाते हैं। कई बार होता है कि योजनाएँ सरकार लागू करती है लेकिन वो जो है अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाती हैं। बहुत सारी योजनाएँ ऐसी हैं सरकार के द्वारा लागू की गई हैं, लेकिन उनका अगर बात करें कि सफलता दर कितनी रही है वो बहुत कम होती है, जिससे लोगों को फ़ायदा नहीं हो पाता है, ठीक है। अगर बात करें यहाँ पर देखो लिखा, यह चरम मौसमी घटनाओं व जलवायु परिवर्तन के प्रभावों से बेहतर तरीके से निपटने में सक्षम होगी। अब होता है कि तूफान आने वाला है, कहीं बादल फटने वाले हैं, भूकंप, भूकंप की तो चलो जानकारी नहीं दे पाते हैं, अभी तक ऐसा कोई यंत्र नहीं बनाया गया है। बाकी अलग-अलग अगर घटनाएँ कहीं पर होने वाली हैं उनकी सटीक जानकारी जो है समय से मिल पाए, जिससे कि नुकसान को कम से कम किया जा सके। फिर है ये मौसम निगरानी, मॉडलिंग, पूर्वानुमान, ये सब चीज़ें वही हैं सेम, कि कैसे हम चीज़ों को, कैसे हम मौसम संबंधी चीज़ों को अच्छे तरीके से लोगों तक पहुंचा पाएँ, सटीक तरीके से पहुंचा पाएँ। क्यों देखो सरकार जो भी काम करती है, कोई प्राइवेट कंपनी जो भी काम करती है, कोई पर्सनल कोई भी काम करता है, सारे काम या सारी जो मेहनत होती है, नए नए इन्वेंशन किए जाते हैं, वो सारे होते हैं कि कैसे हम लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा सुविधा प्रदान कर पाएँ। चाहे ये फ़ोन, चाहे ये पेन हो, प्रोजेक्टर हो या कैमरा हो, जिससे क्षेत्र में भी रिसर्च होती है उसका एक ही लक्ष्य होता है कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा तकनीकी सुविधा के माध्यम से उनका जीवन आसान बनाया जा सके। तो ये जो, जो भी योजनाएँ चल रही हैं उनका एक ही उद्देश्य है कि अगर ये सफल होती हैं तो लोगों का जो जीवन है वो आसान हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा रहा मौसम मिशन के बारे में, Cloud Chamber के बारे में, क्लाउड सीडिंग पढ़ लिया हमने, कहाँ पर है, कैसे है, सब कुछ देख लिया है। आई होप समझ में आ गया होगा, बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं थी इसमें, तो हमने ये कवर कर लिया। अब हम मिलेंगे हमारी अगली क्लास में, तब तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और आने वाले सारे वीडियोस आपको टाइम से मिले इसके लिए बेल आइकन जरूर दबाइएगा। Have a good day, thank you.